नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे Easy Naukri YouTube चैनल। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे महत्वपूर्ण सम्मेलन 2021। Very very important video, complete video, video को अंत तक जरूर देखें। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। दोस्तों पहला क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी पर्यावरण मंत्री स्तरीय बैठक 2021 हाल ही में कहाँ संपन्न हुई? तो दोस्तों ये जो संपन्न हुई इटली के नेपल्स में, नेपल्स शहर में ये संपन्न हुई, ये आपको ध्यान में रखना है। और दोस्तों इस बार जी ट्वेंटी की बैठक कौन कौन सा देश आयोजित कर रहा है? तो दोस्तों ये कर रहा है इटली। जी ट्वेंटी का जो होस्ट है ना वो दोस्तों इटली देश है। और दोस्तों जी ट्वेंटी की जितनी भी मैटर होती हैं, चाहे रक्षा मंत्री स्तरीय बैठक हो, गवर्नर मंत्री स्तरीय बैठक हो, या दोस्तों कोई भी बैठक हो जी ट्वेंटी की, तो दोस्तों वो इटली में ही होनी है, ये आपको ध्यान में रखना है। दोस्तों अगर मैं बात करूं, ये इटली की अध्यक्षता में संपन्न हुई। इटली के पीएम तो आपको पता ही है मारियो द्रागी है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों अगर आप पहली बार हमारे Easy Naukri यूट्यूब चैनल पर नए हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन ज़रूर क्लिक करें, जिससे कि हमारी वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। वीडियो पसंद आ रही है लाइक और शेयर ज़रूर करते रहिए। अगर दोस्तों इस वीडियो की Pdf फाइल लेना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, हमारे Telegram का, साथ के साथ हमारे Easy Naukri ऐप का, दोनों से आप डाउनलोड कर सकते हैं इसकी Pdf. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अंतर अंतर्राष्ट्रीय सैन्य तकनीकी तकनीकी फोरम सेना 2021 कहाँ आयोजित हुई? तो दोस्तों एक सेना तकनीकी फोरम है दोस्तों, इसका नाम है फोरम का सेना 2021, ये आपको ध्यान में रखना है। या इसे कहते हैं हम आर्मी 2021, एक तरह का सम्मेलन होता है दोस्तों टेक्निकल बेसिस पर। और ये जो आयोजित हुआ है दोस्तों ये रशिया देश में आयोजित हुआ है। रशिया की जो कैपिटल सिटी है मॉस्को, वहाँ पर ये दोस्तों seventh international military and technical forum army ये आयोजित हुआ, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, निवेशक सम्मेलन 2021 कहाँ आयोजित हुआ? इंग्लिश में ऐसे कह देंगे इन्वेस्टर समिट 2021, जिसमें दोस्तों प्रधानमंत्री मोदी जी ने व्हीकल स्क्रैपिंग पॉलिसी भी लॉन्च की गई थी। तो दोस्तों ये जो आयोजित हुआ था गुजरात में, राज्य में आयोजित हुआ था, गुजरात की राजधानी गांधीनगर में आयोजित हुआ था, ये आपको ध्यान में रखना है। तेरह अगस्त को बेसिकली ये समिट हुई थी, निवेशक सम्मेलन 2021। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, शंघाई सहयोग संगठन की आठवां न्याय मंत्रियों का सम्मेलन या जस्टिस जो मिनिस्टर होते हैं उनका जो समिट होगी वो कहाँ आयोजित हुई? तो दोस्तों ये जो ये वर्चुअली आयोजित हुई थी, बेसिकली जो एट जस्टिस मिनिस्टर हैं एससीओ के, उनकी ये जितने भी मेंबर हैं ना दोस्तों, उनके जो जस्टिस मिनिस्टर इसमें भाग लिए थे। और ये जो आयोजित हुई थी ये तजाकिस्तान देश में आयोजित थी, आयोजित हुई थी बेसिकली वर्चुअल में। अगर मैं बात करूं दोस्तों, इस बार एससीओ ने दोस्तों 20 इयर्स मनाए अपने, यानी कि इसका जो गठन हुआ था 2001 में हुआ था गठन, और इस बार ये दो बीसवां अपना साल मना रहा है इसके गठन का SCO, Shanghai corporation organisation. Establishment 15 जून दो हज़ार एक, दो हज़ार एक को हुआ था। और अगली समिट जो होगी न्याय मंत्रियों की वो कहाँ होगी? पाकिस्तान में, ये भी आपको ध्यान में रखना है दोस्तों।
अगले क्वेश्चन की मैं बात करूं, 5 सितंबर 2021 को किस देश की अध्यक्षता में छठा इब्सा शिखर सम्मेलन, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। इब्सा होता है दोस्तों इंडिया, ब्राजील, साउथ अफ्रीका का फोरम है दोस्तों, तीनों देश का। और इसका जो वर्चुअल माध्यम से आयोजित कहाँ हुआ? तो दोस्तों इसका जो होस्ट कंट्री था वो भारत था, ये आपको ध्यान में रखना। और वर्चुअल माध्यम से ये बैठक संपन्न हुई, संपन्न होगी दोस्तों 5 सितंबर को, ये आपको ध्यान में रखना है। इसके जो मेंबर है इंडिया, ब्राजील, साउथ अफ्रीका है। और इसका जो इस्टाब्लिशमेंट है 6 जून 2003 को ब्राज़ील की राजधानी ब्राज़ीलिया में ये बना था फोरम। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला इंडो पैसिफिक बिजनेस समिट 2021 किस देश ने होस्ट किया? तो दोस्तों ये जो होस्ट किया ये भारत और अमेरिका दोनों ने मिलकर होस्ट किया, ये आपको ध्यान में रखना है। ये दोस्तों हिंद प्रशांत बिजनेस समिट थी जो कि भारत और अमेरिका दोनों ने मिलकर ये, ये जो समिट थी ये होस्ट किया, ये आपको ध्यान में रखना है। इसकी जो थीम रखी गई थी वो थी developing a road map for share prosperity. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है विश्व विश्वविद्यालय शिखर सम्मेलन वर्चुअल माध्यम से संपन्न हुआ, इसका आयोजन किया गया, यानी कि किस यूनिवर्सिटी के द्वारा इसका आयोजन किया गया, इसे कह देंगे हम वर्ल्ड यूनिवर्सिटी समिट 2021। तो दोस्तों इसका जो आयोजन है वो किया गया था दोस्तों ओपी जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी, ये आपको ध्यान में रखना है, इसके द्वारा इसका आयोजन होस्ट ये यूनिवर्सिटी थी। और दोस्तों ये कहाँ स्थित है? OP Jindal global university basically Sonipat Haryana में स्थित है, ये भी आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगले क्वेश्चन की मैं बात करूं, वीवा टेक 2021 का पांचवां संस्करण कहां आयोजित किया गया? तो दोस्तों ये किया गया फ्रांस की राजधानी पेरिस में, ये आपको ध्यान में रखना है, जिसमें दोस्तों पीएम मोदी ने भी भाग लिया था और उन्हें गेस्ट ऑफ ऑनर के रूप में बुलाया गया था। तो वीवा टेक कहाँ आयोजित हुआ? पेरिस में हुआ। बेसिकली ये जो मीटिंग हुई थी वर्चुअल माध्यम से हुई थी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नाटो शिखर सम्मेलन 2021 कहाँ आयोजित हुआ? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नाटो होती है दोस्तों North Atlantic Treaty Organisation, basically Atlantic Ocean के पास जितने भी देश हैं उनका ये दोस्तों सम्मेलन होता है। और ये जो हुआ बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में ये आयोजित हुआ, ये आपको ध्यान में रखना है। नाटो के सेक्रेटरी जनरल भी याद रखने हैं, वो हैं जेन्स स्टोल्टेनबर्ग, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगले क्वेश्चन की मैं बात करूं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग, या इसे कह देंगे दोस्तों एपेक, नाम सुना होगा, वेरी फेमस है दोस्तों। एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉरपोरेशन, इसकी जो बैठक है 2021 किस देश के द्वारा आयोजित किया गया? तो दोस्तों ये जो किया गया है न्यूजीलैंड के देश के द्वारा ये आयोजित किया गया, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। एपेक का हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? सिंगापुर देश में स्थित है, इसे कह देंगे एपेक फोरम। अगले क्वेश्चन की मैं बात करूं दोस्तों, मध्य दक्षिण एशिया सम्मेलन 2021 की मेजबानी किस देश द्वारा की गई? इसे इंग्लिश में कह देंगे Central South Asia Connectivity Conference 2021। और ये दोस्तों ये जो आयोजन किया था ये उज्बेकिस्तान देश ने किया था, ये आपको ध्यान में रखना है। इनमें इस समिट में इंडिया के डेलीगेशन के रूप में दोस्तों भारत के जो विदेश मंत्री हैं डॉक्टर एस जयशंकर वो भी गए थे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
कोविन ग्लोबल कॉन्क्लेव में 2021 किस देश ने मेजबानी की? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। कोविन बेसिकली दोस्तों कोविड वैक्सीन इंटेलिजेंस वर्क है दोस्तों, जिसके थ्रू आप टीका लगवाते हैं कोविड नाइन्टीन का। तो दोस्तों एक तरह का प्लेटफॉर्म है ये। इसकी एक कॉन्क्लेव हुआ था, यानी कि मीटिंग हुई थी दोस्तों, इसका आयोजन किया था भारत देश ने, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। और कोविन की फुल फॉर्म क्या होती है? कोविड वैक्सीन इंटेलिजेंस वर्क होती है। इस बार जो ये होस्ट किया गया इंडिया के द्वारा होस्ट किया गया, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगले क्वेश्चन की मैं बात करूं, mobile world congress very very important 2021 कहाँ आयोजित हुआ? तो दोस्तों ये जो आयोजित हुआ ये दोस्तों स्पेन की राजधानी बार्सिलोना में आयोजित हुआ। अगर मैं कंट्री की बात करूं तो दोस्तों स्पेन में आयोजित हुआ। और किसके द्वारा होस्टेड किया गया दोस्तों? बेसिकली जीएसएम एसोसिएशन के द्वारा ये आयोजित किया गया। बेसिकली इसमें जो बड़ी बड़ी कंपनियां जो मोबाइल, जैसे शाओमी हो गई, गूगल हो गई, जो मोबाइल फ़ोन बनाती हैं दोस्तों, उन सब ने प्रतिभाग लिया था। जैसे वीवो हो गई, रेडमी हो गई दोस्तों, एप्पल हो गई, ये सारी कंपनियां के जो प्रतिनिधि इस मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस में भाग लेते हैं। इस बार आयोजित हुई है स्पेन की राजधानी बार्सिलोना में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अंतर्राष्ट्रीय नाइट्रोजन सम्मेलन 2021 का होस्ट देश कौन रहा? तो दोस्तों इंटरनेशनल नाइट्रोजन इनिशिएटिव था दोस्तों, जो कि आयोजित हुआ जर्मनी की राजधानी बर्लिन में। या देश की मैं बात करूं तो जर्मनी में ये आयोजित हुआ 30 मई से 3 जून के बीच, जर्मनी की राजधानी बर्लिन में। इसका जो मेन गोल था या मेन फोकस था, जो यूएन यूनाइटेड नेशन का जो सतत विकास गोल है, यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, उसके ऊपर इसमें चर्चा की गई थी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, पी फोर जी सम्मेलन 2021 का होस्ट देश कौन रहा था? पी फोर जी की फुल फॉर्म है दोस्तों पायनियरिंग ग्रीन पार्टनरशिप, या इसे कहते हैं partnering for green go growth, इस पी फोर जी को कह देंगे। और इस बार ये जो होस्ट कंट्री रहा था इसमें दोस्तों साउथ कोरिया, दक्षिण कोरिया रहा था। दक्षिण कोरिया की राजधानी सियोल में इसका आयोजन किया गया था पी फोर जी सम्मेलन का। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, सोलहवां जी ट्वेंटी सम्मेलन 2021 कहाँ आयोजित हुआ? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, इस बार जो आपको संस्करण भी याद रखना है, इस बार कौन सा संस्करण का जी ट्वेंटी बनाया गया? सोलहवां संस्करण का बनाया गया, ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो दोस्तों ये कहाँ हुआ? अभी मैं बता चुका हूँ पिछले क्वेश्चन में दोस्तों, ये इटली की राजधानी रोम में आयोजित हुआ, यानी कि इटली देश होस्ट कर रहा है इस बार का जी ट्वेंटी सम्मेलन, ये आपको ध्यान में रखना है। अगर मैं बात करूँ पंद्रहवां, इससे पहले मैं कहाँ हुआ था? सऊदी अरबिया के रियाद में आयोजित हुआ था। सोलहवां यानी कि इस साल का इटली में आयोजित हुआ। अगले साल कहाँ होगा? इंडोनेशिया में आयोजित होगा। और दोस्तों इंडिया कब करेगा आयोजन इसका अठारहवां जी ट्वेंटी सम्मेलन का? तो दोस्तों वो इंडिया करेगा वर्ष 2023 में। 2024 में करेगा ब्राज़ील, ये आपको ध्यान में रखना है। जी ट्वेंटी की स्थापना हुई थी 2001 में। इसका जो हेडक्वार्टर है बीजिंग चाइना की राजधानी में स्थित है। करंटली इसके सेक्रेटरी जनरल है व्लादिमीर नोरोव। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन है सैंतालीसवां जी सेवन सम्मेलन 2021 कहाँ आयोजित होगा? दोस्तों ये आयोजित हो चुका है और ये जो आयोजित हुआ है दोस्तों ये इंग्लैंड में आयोजित हुआ है। कहाँ पर दोस्तों? इंग्लैंड के लंदन में सैंतालीसवां जी सेवन सम्मेलन है दोस्तों, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगर मैं बात करूँ अगले साल की 2022 में कौन करेगा? जर्मनी करेगा। और इससे पहले यानी कि 2020 में किसने किया था? अमेरिका ने किया था दोस्तों। अगर मैं बात करूं 2023 में जापान करेगा और 24 में इटली करेगा। इस बार जो किया है दोस्तों वो इंग्लैंड देश ने किया है, यानी कि यूनाइटेड किंगडम ने किया, ये भी आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगले क्वेश्चन की बात करूं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, यूएनसीसीसी कॉप 26 सम्मेलन 2021 कहाँ आयोजित हुआ? तो दोस्तों क्लाइमेट चेंज पे सबसे बड़ा कॉन्फ्रेंस होता है दोस्तों, ये जो आयोजित होगा ये कहाँ आयोजित होगा? तो दोस्तों ये यूनाइटेड किंगडम के ग्लासगो शहर में आयोजित किया जाएगा। बेसिकली जो ग्लासगो है बेसिकली स्कॉटलैंड में पड़ता है, लेकिन यूके का ही प्रांत है एक तरह का। तो दोस्तों ग्लासगो में ये आयोजित होगा यूएनसीसी का कॉप 26 सम्मेलन, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। और इसे जो ऑर्गेनाइज किया जा रहा है इटली और यूके दोनों देशों के द्वारा ये आयोजित किया जा रहा है। इससे पहले जो आयोजन था 2019 में इसका स्पेन की मैड्रिड में किया गया था, ये भी आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अठारहवां गुटनिरपेक्ष शिखर सम्मेलन 2021 कहाँ आयोजित हुआ? इसे इंग्लिश में कह देंगे 18 नॉन अलाइंग मूवमेंट, नाम बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम में। तो 2021 में इसका आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो दोस्तों ये जो किया जा रहा है अजरबैजान की राजधानी दोस्तों बाकू में किया रहा किया जा रहा है। बाकू बेसिकली दोस्तों पेट्रोल के लिए फेमस है, यानी कि ऑयल के लिए फेमस है, इसे ऑयल सिटी भी कहा जाता है अजरबैजान में। अगर मैं बात करूं जो गुटनिरपेक्ष शिखर सम्मेलन है वो 2019 से लेकर 21 तक जिसकी अध्यक्षता है वो अजरबैजान पर ही है, ये आपको ध्यान में रखना है। और ये गुटनिरपेक्ष शिखर सम्मेलन जो कहाँ स्टैब्लिश हुआ था? बेलग्रेड एस एफ आर यूगोस्लाविया में ये इसका गठन हुआ था। डेट थी दोस्तों 1 सितंबर 1961 में इसके गठन की ये डेट थी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, संयुक्त राष्ट्र और विश्व बैंक के सहयोग से फोर्थ वन प्लानेट समिट 2021 का आयोजन किस देश में हुआ? तो दोस्तों ये जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये जो आयोजित किया था फ्रांस के द्वारा आयोजित हुआ था, ये पहली बार समिट हुई थी इसलिए इंपॉर्टेंट है। इसका नाम है फोर्थ वन प्लानेट समिट 2021, ठीक है। और ये जो आयोजित हुई थी 11 जनवरी 2021 को हुई थी दोस्तों। वन प्लानेट समिट बेसिकली जैव विविधता पर सबसे बड़ी समिट होती है दोस्तों, फ्रांस के द्वारा ये आयोजित की गई। इसकी थीम जरूर याद रखना, let's act together for nature इसकी थीम थी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है साइट्स कॉप 19 सम्मेलन 2022 कहाँ आयोजित होगा, यानी कि अगली साल। तो दोस्तों ये जो आयोजित होगा ये होगा सैन जोन्स में। सैन जोन्स किसकी राजधानी है? कोस्टा रिका की राजधानी है। इस बार ये दोस्तों UP triple S C PAT में ही पूछा गया था, कोस्टा रिका की राजधानी कौन सी है? तो दोस्तों सैन जोस है। और यहीं कॉप 19 सम्मेलन 2022 का आयोजित किया जाएगा, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। साइट्स की फुल फॉर्म होती है दोस्तों convention on international trade in endanger species of wild fauna and flora, ये भी आपको ध्यान में रखना है दोस्तों।
अगले क्वेश्चन की मैं बात करूं, महासागर सम्मेलन 2021 कहाँ आयोजित होगा? तो दोस्तों इसे इंग्लिश में कहते हैं वर्ल्ड ओशियन समिट। बेसिकली ये किया जाता है यूएनएफसीसी के द्वारा, जिसकी फुल फॉर्म होती है United Nation Framework Convention on Climate Change. इसके द्वारा वर्ल्ड ओशियन समिट की जाती है और इस बार इसका जो आयोजन है वो पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन में है, ये आपको ध्यान में रखना है। पुर्तगाल के पीएम कौन है? एंटोनियो कोस्टा है और यहाँ के प्रेसिडेंट है दोस्तों मार्सेलो रिबेलो डी सूसा। और ये जो मार्च 2021 में इसकी आयोजित की गई है महासागर सम्मेलन 2021। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इक्कीसवां शंघाई सहयोग संगठन SCO, very very important, SCO की मीटिंग हर बार पूछी जाती है दोस्तों, ये कहाँ आयोजित होगा? तो वर्ष 2021 की बात करूं तो दोस्तों तजाकिस्तान की राजधानी है दुशांबे, यहाँ इसका दोस्तों आयोजन किया गया। इक्कीसवां एससीओ मीटिंग है दोस्तों, डेलीगेशन है। और दोस्तों अगर मैं बात करूं 2022 यानी कि अगले साल कहाँ होगा, तो अगले इस, अगले साल होगा दोस्तों उज्बेकिस्तान के एक शहर समरकंद में। अगर मैं बात करूं इससे पहले 2020 में कहाँ हुई थी? रशिया में आयोजित हुई थी, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। 2020 में ये क्वेश्चन काफ़ी पूछा गया था, जो एससीओ की हेड ऑफ गवर्नमेंट मीटिंग थी ये भारत ने आयोजित की थी। ये आपको यानी कि मंत्रिमंडल जो आ, मीटिंग होती है दोस्तों वो 2020 में इंडिया के द्वारा ये आयोजित किया गया था, यानी कि बहुत बार वर्ष 2020 की परीक्षाओं में पूछा गया था ये क्वेश्चन। अगर मैं एससीओ की बात करूं, इसका फॉर्मेशन 2001 में हुआ। इसकी जो क्या हेडक्वार्टर है दोस्तों वो बीजिंग में, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है तेरहवां एरो इंडिया 2021 का आयोजन कहाँ हुआ? तो दोस्तों ये जो हुआ ये कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में इसका आयोजन हुआ। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और दोस्तों कहाँ हुआ बेंगलुरु में? बेंगलुरु में एक एयरफोर्स स्टेशन है जिसका नाम है येलंका, और यहीं इसका आयोजित किया गया। और बेसिकली किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया? डीआरडीओ के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया। इसकी जो थीम रही थी एरो इंडिया की दोस्तों, ये the runway to a billion opportunities की थीम रही थी। बेसिकली वायुसेना का सबसे बड़ा दोस्तों ये समिट होती है, ये भी आपको ध्यान में रखना दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सैंतालीसवीं जी सेवन सम्मेलन 2021 का आयोजन कहाँ होगा? तो दोस्तों ये जो आयोजित किया जाएगा ये यूनाइटेड किंगडम में आयोजित किया जाएगा। अगर मैं वेन्यू की बात करूं तो दोस्तों एक शहर है यूके में जिसका नाम है दोस्तों कॉर्नवाल, और यहीं पर दोस्तों सैंतालीसवें जी सेवन सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इससे पहले कहाँ हुई थी? यूएस दावेदार था छियालीसवीं जी सेवन सम्मेलन का, लेकिन कोरोना वायरस के चलते ये जो आयोजन था ये कैंसिल किया गया। अब सैंतालीसवां कहाँ हो गया दोस्तों? ये कॉर्नवाल शहर में इंग्लैंड देश में हो गया सैंतालीसवां जी सेवन सम्मेलन। ये भी आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगले क्वेश्चन की मैं बात करूं दोस्तों, जेंडर इक्वलिटी पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2021 कहाँ आयोजित हुआ? तो दोस्तों ये जो आयोजित हुआ ये कोझिकोड में आयोजित हुआ। और दोस्तों आपको भी पता होगा केरल के कोझिकोड में भारत का पहला जेंडर पार्क बना है और यहीं पर दोस्तों जेंडर इक्वलिटी पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन भी आयोजित हुआ कोझिकोड में, ये आपको ध्यान में रखना है। केरला के सीएम कौन है दोस्तों? पिनाराई विजयन है और गवर्नर यहाँ के आरिफ मोहम्मद खान।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। फरवरी 2021 के मध्य global chiefs of air staff सम्मेलन 2021 कहाँ आयोजित हुआ? तो दोस्तों ये जो आयोजित हुआ ये बेंगलुरु में आयोजित हुआ। बेंगलुरु जो कि कर्नाटक की राजधानी है। और बेसिकली ये जो global chief of air staff है, अभी मैंने आपको बताया था एरो इंडिया की बैठक हुई थी, सबसे बड़ी वायुसेना की बैठक होती है, उसी के उसी के दोस्तों साथ ही global chiefs of air staff की भी बैठक हुई थी, यानी कि इसमें global chief of air staff भी आए थे दोस्तों। और वहीं पर दोस्तों बेंगलुरु में ही, यानी कि जो एयरपोर्ट बताया था येलंका, वहीं पर इसका आयोजन भी किया गया था। ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। एक मार्च से सात मार्च 2021 के मध्य उत्तराखंड में अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो दोस्तों ये जो किया जा रहा है उत्तराखंड के ऋषिकेश में ये आयोजित किया जा रहा है, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगर मैं उत्तराखंड के सीएम की बात करूं, क्योंकि नए बन गए हैं, उनका नाम है पुष्कर सिंह धामी, ये भी आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगले क्वेश्चन की मैं बात करूं, अठारह मार्च विश्व संस्कृत सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो दोस्तों ये किया जाएगा 10 से 14 जनवरी 2022 में ऑस्ट्रेलिया के कैनबरा में, ये भी आपको ध्यान में रखना है। इसे कह देंगे हम world Sanskrit conference, very very important, पूछी जा सकती है एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। चौगम सम्मेलन 2021 के 26वें संस्करण का आयोजन किस देश में किया गया? तो दोस्तों इसे हम चौगम की फुल फॉर्म होती है Commonwealth heads of government meeting, यानी कि राष्ट्रमंडल देशों की गवर्नमेंट मीटिंग होती है जिसे नाम दिया है चौगम। और ये जो हुआ है रवांडा की कैपिटल सिटी में, जिसका नाम है दोस्तों किगाली, या रवांडा देश आप याद रखना, रवांडा का एक शहर है जिसका नाम है किगाली, वहाँ पर इसका चोगम सम्मेलन का आयोजित किया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पूछा जाता है ये। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अंतर्राष्ट्रीय मनोविज्ञान कांग्रेस, इंग्लिश में इसे कह देंगे इंटरनेशनल कांग्रेस ऑफ साइकोलॉजी, इसका आयोजन कहाँ किया जाएगा वर्ष 2021 में या कहाँ किया गया? तो दोस्तों ये किया गया इंडोनेशिया के एक शहर जिसका नाम है बाली, यहाँ पर इसका आयोजन किया गया, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में ग्यारहवां वर्ल्ड पेट्रोकॉल कांग्रेस 2021 का वर्चुअल तरीके से कहाँ संपन्न किया गया? तो दोस्तों वर्ल्ड पेट्रोकॉल कांग्रेस था जिसका आयोजन हुआ था दोस्तों नई दिल्ली में, ये आपको ध्यान में रखना है। और दोस्तों किसने अध्यक्षता की थी इसमें, आप फोटो देख सकते हैं, इनका नाम है धर्मेंद्र प्रधान, इन्होंने दोस्तों ये लॉन्च किया था वर्चुअल तरीके से। अगर मैं थीम की बात करूं, इससे जो समिट की थीम रही थी वो रही थी petrol coal gas toward a win win strategy for producer and the consumer. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है ग्लोबल बायो इंडिया 2021 का आयोजन कहाँ किया गया? तो दोस्तों ये जो किया गया ये नई दिल्ली में, भारत की राजधानी नई दिल्ली में ग्लोबल बायो इंडिया 2021 का आयोजन किया गया, ये आपको ध्यान में रखना है। किसने इसका आयोजन कराया? तो दोस्तों भारत के हेल्थ मिनिस्टर ने इसका आयोजन किया या हेल्थ मंत्रालय ने इसका आयोजन कराया। कोई मुझे बता सकता है वर्तमान में भारत के हेल्थ मिनिस्टर कौन है? कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों।
अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2021 का कमांडर सम्मेलन combined commanders conference triple C कहाँ आयोजित हुआ? तो दोस्तों ये जो आयोजित हुआ ये दोस्तों गुजरात के केवड़िया में आयोजित हुआ, या राज्य की बात करूं तो गुजरात राज्य में आयोजित हुआ। गुजरात का एक शहर है केवड़िया, यहाँ पर इसका आयोजन संपन्न हुआ। और इसमें दोस्तों भारत के जो रक्षा मंत्री हैं उन्होंने भी भाग लिया, राजनाथ सिंह ने। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, स्टार्टअप इंडिया अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2021 कहाँ संपन्न हुआ? तो जो दोस्तों ये जो संपन्न हुआ भारत की राजधानी नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया। ये जो इनॉग्रेट किया गया था सम्मेलन, ये पीयूष गोयल के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, ब्रिक्स 2021 की बैठक कौन सा देश आयोजित कर रहा है? तो दोस्तों आपको पता ही है, इस बार जो आयोजित कर रहा है वो दोस्तों इंडिया, भारत कर रहा है, ये आपको ध्यान में रखना है। और दोस्तों ब्रिक्स में जो भी मीटिंग हो आपको इंडिया ही लगाना है, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। इसकी थीम रही थी, यानी कि जो आयोजन कर रहा है भारत ब्रिक्स की, इस बार 2021 की थीम है दोस्तों ब्रिक्स एट द रेट फिफ्टीन, निरंतरता, समेकन और सहमति के लिए इंट्रा ब्रिक्स सहयोग। इंग्लिश में बात करूं तो intra BRICS corporation for continuity, consolidation and consensus, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, 108वां भारतीय विज्ञान कांग्रेस 2021 का आयोजन कहाँ आयोजित होगा? तो दोस्तों ये इंडियन साइंस कांग्रेस है, हर बार पूछा जाता है दोस्तों। और 2021 में दोस्तों कोरोना वायरस के जो कोरोना वायरस चल रहा था उस वजह से टल गया, अभी 2022 में होगा। कहाँ होगा? ये पुणे शहर में आयोजित किया गया। पुणे कहाँ पड़ता है? महाराष्ट्र राज्य में पड़ता है, वहीं पर इसका आयोजन किया जाएगा। और दोस्तों लोकेशन बता दूं तो सिम्बायोसिस इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी में इसका आयोजन किया जाएगा। इसकी जो थीम रहेगी science and technology for sustainable development with women empowerment, यानी कि इस बार जो फोकस रहेंगी वो वुमेन फोकस में रहेंगी इंडियन साइंस कांग्रेस में, ये आपको ध्यान में रखना है। संस्करण भी याद रखना है, 108 में मनाया जाएगा वर्ष 2022 में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, विश्व जल सम्मेलन 2021 कहाँ आयोजित किया जाएगा? यानी कि वर्ल्ड वाटर समिट, पांचवा वर्ल्ड वाटर समिट है और ये आयोजित किया गया दोस्तों नई दिल्ली में, ये आपको ध्यान में रखना है। कब किया गया? 21 से 23 अगस्त के बीच ये आयोजित किया गया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, 21 मई 2021 को वैश्विक स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2021 कहाँ संपन्न हुआ? तो दोस्तों इसे कहते हैं कि ग्लोबल हेल्थ समिट, हेल्थ के ऊपर सबसे बड़ी समिट होती है। और दोस्तों इसकी थीम रही थी बेसिकली यूनाइटेड अगेंस्ट कोविड 19। और दोस्तों होस्ट कंट्री कौन था? तो वो था दोस्तों इटली देश। इटली की राजधानी रोम में ये ग्लोबल हेल्थ समिट आयोजित की गई थी। इटली के पीएम कौन है? मारियो द्रागी। ये अभी आपको ध्यान में रखना है, थीम आपको बता चुका हूँ मैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, पहला क्वाड सम्मेलन या फर्स्ट क्वाड समिट 2021 किस देश द्वारा आयोजित किया गया? तो दोस्तों सबसे पहली चीज़ आपको याद रखनी है क्वाड समिट। क्वाड का मतलब होता है चार, और क्वाड में दोस्तों कितनी कंट्रियाँ हैं? चार कंट्री हैं, ये आपको ध्यान में रखना। कौन कौन सी? ऑस्ट्रेलिया, जापान, इंडिया, अमेरिका। इन चारों का एक समूह है दोस्तों जिसका नाम है क्वाड। और पहली बार इनका एक सम्मेलन हुआ दोस्तों किसने होस्ट किया? अमेरिका देश ने होस्ट किया, ये आपको ध्यान में रखना है। इसमें दोस्तों भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी भाग लिया था। और क्वाड की फुल फॉर्म होती है क्वाड्रिलेटरल फ्रेमवर्क। और दोस्तों याद रखिएगा अमेरिका ने इस समिट को होस्ट किया। और आपको ये भी याद रखना है क्वाड में कौन-कौन से देश आते हैं, क्योंकि कई बार ये पूछा गया है। ऑस्ट्रेलिया, जापान, इंडिया, अमेरिका, इसमें चार देश आते हैं। दोस्तों अगली वीडियो के साथ एक बार फिर मैं हाजिर हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।